आज का हमारा टॉपिक है मम्प्स डिजीज़। इसके बारे में आज हम डिटेल में पढ़ेंगे कि मम्प्स डिजीज़ होता क्या है और उसके क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स हैं, इसके बारे में आज हम डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि मम्प्स एक कम्युनिकेबल डिजीज़ है जो कि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में इजीली ट्रांसफ़र होता है। जो अगर फैमिली के किसी भी एक मेंबर को मम्प्स हुआ तो दूसरे मेंबर को इजीली ट्रांसफ़र हो जाएगा, उन्हें इजीली जो है ये डिजीज़ अकर हो जाएगा। इसलिए मम्प्स को प्रिवेंट करने के लिए सबसे पहले तो खुद को आइसोलेट करके रखना होता है अगर किसी को मम्प्स हुआ है तो, या फिर दूसरे पर्सन को दूरी बना के रखना होता है। फिर हम देखते हैं कि ये एक एक्यूट इन्फेक्शियस वायरल डिजीज़ है, वायरस की वजह से ये डिजीज़ होता है। फिर हम देखते हैं कि ये डिजीज़ कहाँ पे होता है, क्या साइन एंड सिम्टम्स है। तो मम्प्स जो है हमारा पैरोटिड ग्लैंड जो है उसमें स्वेलिंग होना, टेंडरनेस होना, पेन होना, ये सब जो हमारे बॉडी में होता है तो हमें पता चलता है कि ये मम्प्स के साइन एंड सिम्टम्स है। तो अब हम जानते हैं कि पैरोटिड ग्लैंड हमारा कहाँ स्थित है, कहाँ पे प्रेजेंट है हमारा पैरोटिड ग्लैंड। तो हमारा पैरोटिड ग्लैंड जो है हमारा ये ईयर और चिक्स के बीच में ये वाले जो एरियाज होते हैं यहाँ पे हमारा पैरोटिड ग्लैंड जो है प्रेजेंट होता है दोनों तरफ। अगर इसमें स्वेलिंग, टेंडरनेस वगैरह हो जाएगी फिर ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी प्रेजेंट करता है, आपको खाने में प्रॉब्लम होगी, आपको किसी भी चीज़ को सॉल्व करने में प्रॉब्लम होगी, आपका सैलाइवरी ग्लैंड जो है वो अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। अब हम देखते हैं कि इसका कॉजेटिव एजेंट क्या होता है। इसका कॉजेटिव एजेंट पैरामाइक्सो वायरस होता है, जिसको आरएनए वायरस के नाम से भी हम जानते हैं। आरएनए वायरस का ग्रुप ही होता है पैरामाइक्सो वायरस। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं इसके साइन एंड सिम्टम्स के बारे में। अगर हमारे मम्प्स हुआ है तो हमें क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स शो होंगे। तो सबसे पहला स्वेलन फेस, अगर यहाँ पे प्रेजेंट है और उसमें स्वेलिंग हो रहा है तो हमारा फेस जो है पूरा वो स्वेलन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं पायरेक्सिया, उसकी वजह से इन्फेक्शन अगर हो रहा है तो हमारा बॉडी टेम्परेचर राइज हो जाएगा, हमें फीवर होगा। उसके बाद हम देखते हैं हेडेक। हेडेक होता है अगर यहाँ पे किसी तरह का इन्फेक्शन हो, फेस स्वेलन हो गया हो, यहाँ पे पेन हो रहा है तो नॉर्मल है कि आपके ब्रेन पे भी इफेक्ट पड़ेगा, फिर आपका हेडेक होगा। फिर नेक्स्ट सोर थ्रोट, हमारा जो थ्रोट है उसमें स्वेलिंग हो जाती है, उसमें पेन होने लगता है, हम कुछ भी जो इजीली सॉलो नहीं कर पाते, हम इजीली खा नहीं पाते। फिर नेक्स्ट है हमारा फटीग, अगर आपको फीवर है, पेन हो रहा है तो फेस स्वेलिंग वगैरह हो रहा है, आप अच्छे से खा नहीं पा रहे हो तो फिर आपको थकावट फील होगी, वीकनेस सी फील होगी। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं बॉडी एक, फीवर है तो बॉडी एक नॉर्मल है, हमारा बॉडी पेन भी होता है। ये था हमारा साइन एंड सिम्टम्स। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन के बारे में कि हम मम्प्स हमें हो गया है ये हम कैसे डायग्नोस कर पाएंगे। तो सबसे पहला डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन इसके साइन एंड सिम्टम्स ही होते हैं। अगर आपका पैरोटिड ग्लैंड स्वेलन हो गया है, उनमें इन्फ्लेमेशन हो गया है, वो टेंडरनेस हो गया है, तो फिर उसे देख के ही पता चलता है कि हमें मम्स हो गया है। फिर नेक्स्ट देखते हैं, इसे ब्लड टेस्ट से भी पता चलता है। अगर किसी भी प्रकार का ग्लैंड में अगर इन्फेक्शन हो रहा है तो ब्लड टेस्ट में वो ईजिली आ जाता है। फिर नेक्स्ट यूरिन टेस्ट से पता चलेगा और सी एस एफ टेस्ट से पता चलेगा, हमारा सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड टेस्ट से टेस्ट से भी मम्प्स के बारे में पता चलेगा। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं इसके कॉम्प्लिकेशंस के बारे में कि अगर हमें मम्प्स हुआ है तो हमें क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस झेलने पड़ेंगे या फिर शो होगा, हम इसके बारे में देखते हैं। तो सबसे पहला है ऑर्चाइटिस। ऑर्चाइटिस होता है हमारा टे में, ये जनरली मेल में होता है। टेस्टिस जो होता है उनमें इन्फ्लामेशन हो जाता है इसकी वजह से। फिर नेक्स्ट आता आता है ओफोरिटिस। ये जनरली फीमेल में होता है, फीमेल के ओवरी में इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसे हम ओफोरिटिस कहते हैं। फिर नेक्स्ट आता है हमारा मैस्टाइटिस। मैस्टाइटिस हमारा होता है ब्रेस्ट सेल्स जो होते हैं उनमें इन्फ्लामेशन होना हमारा मैस्टाइटिस कहलाता है। फिर नेक्स्ट है पेनक्रियाटिस। पेनक्रियाज में इन्फ्लामेशन होना पेनक्रियाटिस कहलाता है। फिर इंसेफेलाइटिस, हमारे ब्रेन सेल्स में इन्फ्लामेशन होना इंसेफेलाइटिस कहलाता है। तो ये सारे हमारे जो है कॉम्प्लिकेशंस में आते हैं। अगर हमें मम्प्स हुआ है तो ये सारे कॉम्प्लिकेशंस हमें हो सकते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा है ट्रीटमेंट। अब हम देखते हैं कि मम्प्स के ट्रीटमेंट्स क्या-क्या होंगे। सबसे पहले अगर ये वायरल डिजीज़ है तो हम एंटीवायरल देंगे, फीवर है तो एंटीपायरेटिक देंगे, अगर हमें पेन हो रहा है तो हम एनाल्जेसिक देंगे। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं स्ट्रिक्ट आइसोलेशन। अगर ये कम्युनिकेबल डिजीज़ है तो फिर हमें आइसोलेट करके उस पर्सन को रखना होगा, उन्हें किसी से मिलने नहीं देना होगा देना होगा। डायरेक्ट कॉन्टैक्ट या इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट सब कुछ हमें आइसोलेट करके रखना होगा, उन्हें किसी भी तरीके से वे दूसरे पर्सन के कॉन्टैक्ट में ना आए। फिर दूसरा ओरल हाइजीन। अगर यहाँ पे पैरोटिड ग्लैंड है उसकी वजह से उसमें इन्फ्लामेशन है, स्वेलिंग है, टेंडरनेस वगैरह है, तो अगर हम कुछ भी सॉलो नहीं कर पा रहे तो हमें अपना ओरल हाइजीन का अच्छे से ध्यान रखना पड़ेगा। फिर नेक्स्ट आता है लिक्विड डाइट। अगर अगर हम कुछ भी अच्छे से खा नहीं पा रहे हैं मम्प्स होने के बाद तो फिर हमें प्रेफर किया जाता है कि आप लिक्विड डाइट लो। लिक्विड डाइट को सॉलो करने में इजी रहता है। फिर नेक्स्ट है एनाल्जेसिक, हमने बता ही दिया। फिर अगर ये इन्फेक्शन है तो एंटीबायोटिक हम लेंगे, एंटीबायोटिक हमारे इन्फेक्शन को कम करता है। फिर हॉट फोमेंटेशन, अगर यहाँ पे स्वेलिंग हो गया है तो फिर हॉट थेरेपी लेंगे, आइस पैक्स वगैरह लेंगे ताकि जो यहाँ पे स्वेलिंग्स है वो कम हो जाए। फिर प्रोवाइड कंफर्टेबल रेस्ट, हमें उसमें पायरेक्सिया होता है, फीवर होता है, बॉडी एक वगैरह होता है, तो इस वजह से उन्हें कंफर्टेबल रेस्ट देना होगा। तो ये सब थे हमारे ट्रीटमेंट। फिर हम देखते हैं कि इसका प्रिवेंशन क्या होता है, कैसे हम मम्प्स को प्रिवेंट कर पाएंगे। इसके लिए जब बच्चा एक साल का होता है तो फिर उन्हें एक वैक्सीन दिया जाता है, जिस वैक्सीन का नाम है एम एम आर वैक्सीन। इसको इसको वैक्सीन को देके हम प्रिवेंट कर सकते हैं मम्प्स को ईजिली। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। आई होप आपको आज का टॉपिक समझ में आया हो। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी इशू हो तो आप पूछ सकते हैं। Thank you.